भारत माता की जय मित्रों, मैं Lakhan Patel Azad आज एक ऐसी कहानी आपको सुनाने जा रहा हूँ जो फर्श से अर्श तक की कहानी है, अर्थात एक संघर्ष की कहानी। अब एक ऐतिहासिक पात्र से मैं कहानी जोड़ रहा हूँ, शायद ये आवश्यक नहीं है कि इस कहानी का पूर्णतः सत्य होना ज़रूरी हो, लेकिन इसकी प्रेरणा जो है वो अत्यंत ही उत्साहवर्धक है, जो सभी के लिए उपयोगी है। सभी के जीवन में संघर्ष के अनेक पड़ाव आते हैं, इन पड़ावों को पार करना भी कहीं ना कहीं मनुष्य इन कहानियों के माध्यम से सरल कर सकता है। तो मैं आपको आज डेरियस की कहानी सुना रहा हूँ, ईरान का शासक डेरियस। तो डेरियस क्या है, इसकी कहानी मैं आपको सुनाता हूँ। एक पांच साल का बच्चा था, वो अपने गांव में था, सारे आनंद उठा रहा था, जीवन जी रहा था अपने माता पिता के साथ। लेकिन एक समय ऐसा आया कि इसके गांव में बाढ़ आ गई। कहा जाता है कि ये लड़का सौभाग्यशाली कहूं या दुर्भाग्यशाली कहूं, दुर्भाग्य ये था कि इसका पूरा गांव, इसके माता-पिता इससे बिछड़ चुके थे, और सौभाग्य ये था कि एक लकड़ी के गत्ते पर, एक लकड़ी के टुकड़े पर बहता हुआ ये लड़का एक मछुआरे के हाथ लगा। उस मछुआरे ने इसे पाला। जब इस मछुआरे ने इसको पाला तो यहाँ पर क्या हुआ, भले ये गुलाम था लेकिन इसने जीविका अर्जन करना यहाँ सीखा, जीविका कमाना इसने सीखा। अर्थात ये समुद्र में जाता और मछलियां पकड़ता। कभी कभार ऐसा होता था कि ये पाल वाली पहले नाव हुआ करती थी, जो पाल है जो बांधे जाते थे, और वो क्या होता था, ज्वार भाटे के अनुसार कपड़े के बड़े-बड़े पाल बांधे जाते थे नाव में, और ज्वार भाटे के अनुसार वो नाव को बाहर फेंकते थे, अंदर ले जाते थे। तो ऐसी स्थिति होती थी कि पंद्रह-पंद्रह दिन तक ऐसी स्थिति होती कि भोजन भी ना मिले और पानी भी ना मिले, कच्ची मछलियां खानी पड़ती थी और पानी खत्म हो जाने पर प्यासा रहना पड़ता था। तो डेरियस ने यहाँ पर प्यासा रहना सीखा, भूखा रहना सीखा। लेकिन कुछ समय पश्चात इस मछुआरे के यहाँ से इसे बेच दिया गया। अब मैंने कहा कि इसे बेच दिया गया और एक लोहार के यहाँ इसे बेचा गया। जब एक लोहार के यहाँ पर इसे बेचा गया तो कहते हैं कि इसने घन पीट पीट कर, लोहा पीट पीट कर अपने शरीर को भी मजबूत कर लिया, हष्ट पुष्ट कर लिया। कहते हैं कि गर्म लोहे के पास, गर्म जलती हुई भट्टी के पास ये जब लोहा पीटता था तो इसका शरीर बलिष्ठ हो गया, इसके डोले सोले हो गए।
ये पावरफुल हो चुका था, क्योंकि इसे दिन रात मेहनत करनी पड़ती थी। लेकिन ये गुलाम ही था। जिस तरह से इसका दुर्भाग्य था कि अपने माता-पिता से बिछड़ा था, उसी तरह से अपने मछुआरे परिवार से भी अब इसे बेच दिया गया था और इस लोहार ने इसे अपने पुत्र की तरह पाला। लेकिन इसके मरते ही इसके बेटों ने भी, लोहार के बेटों ने भी उसे क्या किया, बेच दिया। अब उसे जब बेचा गया तो एक कारवा वाले के यहाँ बेचा गया, व्यापारियों के यहाँ बेचा गया। ऐसे पहले व्यापारी क्या होते थे कि मनुष्यों को खरीदते थे और वो बड़े-बड़े केंद्रों के रूप, बड़े-बड़े स्वरूपों में अपने व्यापार संचालित करते थे, जो एक जगह से दूसरे स्थानों तक संचालित होते थे। और जो गाड़ियां थीं जिनमें सामान ले जाते थे, उन्हें हाथी या घोड़ों की अपेक्षा पहले मनुष्य खींचा करते थे, क्योंकि मनुष्य सस्ते थे उस समय। और अब डेरियस को यहां बेच दिया गया था। अब जब डेरियस को यहां बेच दिया गया तो इसका दुर्भाग्य कहें या सौभाग्य कहें, दुर्भाग्य ये था कि जगह-जगह पर उसके मालिक परिवर्तित हो रहे थे, लेकिन सौभाग्य ऐसा था कि अब उसे उसका परिवार वापस मिला। कैसा? क्योंकि उसे नहीं पता था पाँच साल में परिवार क्या होता था। जब वो पाँच, पाँच वर्ष में अपने परिवार को खो चुका था, पाँच साल का था। और यहाँ पर भी जब वो गया तो लोहार के यहाँ, मछुआर के यहाँ, मछुआरे के यहाँ वो गुलाम ही रहा, लेकिन अब उसे उसके ही जैसे लोग मिले जो उन गाड़ियों को खींचते थे, उन व्यापारियों की। तो इसे पहली बार परिवार का एहसास हुआ कि उसे एहसास नहीं था जो उसने पाँच वर्ष में परिवार को खोया था। लेकिन कई लोग पनौती ही जन्म लेते हैं या दुर्भाग्यशाली ही जन्म लेते हैं। इसे परिवार का ये सुख ज़्यादा दिन तक नहीं मिल सका, क्योंकि ये पूरा कारवा या व्यापारियों का ये पूरा समूह एक बार एक रेगिस्तान में फंस गया। जब ये रेगिस्तान में फंसा तो कहते हैं व्यापारियों ने ये कहा कि हम पानी जब ही देंगे जब आप हमें इस रेगिस्तान से बाहर निकाल दोगे। तो धीरे-धीरे इसके सारे साथी मरते गए, सारे इसके जो सहयोगी लोग थे वो सब मरते गए। अब इसे परिवार खोने का दुख हो रहा था, क्योंकि उसे याद नहीं था पांच वर्ष में परिवार क्या होता है। अब धीरे-धीरे इसका परिवार, वही जो इसके साथी लोग थे, अब वो खोते जा रहे थे, वो सभी लोग मृत्यु को प्राप्त करते जा रहे थे। तो क्या डेरियस अमर था? नहीं, बल्कि डेरियस ने मछुआरे के यहाँ प्यासा रहना और भूखा रहना सीखा था। लोहार के यहाँ उसने लोहा पीट पीट कर अपने आप को बलिष्ठ और मजबूत किया था, शक्तिशाली किया था। तो वही तपस्या आज उसके काम आई और कहते हैं कि उनके साथियों में या उसके साथियों में वो केवल अकेला ही जीवित बचा।
और जब वो काफिला या वो समूह एक नगर में पहुंचा और उन व्यापारियों ने वहां के राजा को पूरी कहानी सुनाई और बताया कि केवल एकमात्र गुलाम ये डेरियस ही बचा हुआ है, तब कहते हैं उस राजा ने इसको देखा, इसके शरीर को देखा, इसको अत्यंत हष्ट-पुष्ट देखा और अपना बॉडीगार्ड इसको नियुक्त कर दिया, अपना अंगरक्षक नियुक्त कर दिया। और एक बार जब राजा अपने पूरे परिवार के साथ शिकार करने के लिए गया तो उसे शेरों ने घेर लिया। पहले चार पांच शेर बताता था, लेकिन आजकल मैं दो तीन शेर ही बतलाता हूँ कि कुछ लोग कहते हैं कि ज़्यादा हो जाता है। तो कहते हैं दो तीन शेरों ने घेर लिया और अपने मालिक की रक्षा करते हुए डेरियस इन शेरों से भिड़ गया, इन शेरों से लड़ गया। और जब इन शेरों से लड़ा तो इन शेरों को तो इसने भगा दिया, लेकिन उन शेरों ने पंजे मार मार कर इसके शरीर को उधेड़ डाला, मांस निकल आया, लहू लुहान हो चुका था ये। और उस राजा की कृपा देखी, उस मालिक की कृपा देखी जिसकी रक्षा के लिए इसने ये किया था, उसने इसे अस्तबल में फिकवा दिया जहां घोड़े बनते हैं। इसका शरीर सड़ने लगा, कीड़े पड़ने लगे, लेकिन इसकी जिंदा रखने की या स्वयं को जीवित रखने की जिंजीविषा ने इसे जीवित रखा। और एक समय ऐसा आया कि उस राज्य पर दूसरे राज्य का आक्रमण हुआ। अब जब मंत्रियों ने सलाह की तो उन्होंने निश्चय किया कि हमको तीन दिन तक युद्ध को रोकना पड़ेगा, क्योंकि हमारे पास अभी उतनी सेना नहीं है, उतना बल नहीं है। तो जिस सेना ने आक्रमण किया था उसे तीन दिन कैसे रोका जाए? तब इस राजा के मंत्रियों ने सलाह दी, क्यों ना हम राज्य के ऐसे लोगों को युद्ध क्षेत्र में भेज दें जो उतना काम के नहीं हैं, जो अपाहिज हैं या किसी अन्य स्वरूप से प्रताड़ित हैं, शारीरिक अक्षमता से संपन्न हैं। तो इन्होंने एक ऐसी सेना बनाई जिसमें कुछ ब्लाइंड, कुछ अपंग या कुछ कहा जा सकता है कुछ ऐसे जो कमजोर लोग थे, उनकी सेना बनाई ताकि सामने वाली सेना को दो तीन दिन तक भ्रमित किया जा सके। और उस सेना का सेनापति था वही डेरियस, जिसे अस्तबल में फेंक दिया गया था। उसकी जिंदा रहने की इच्छा ने उसे जीवित रखा था और उसने कहा, अपनी सेना का मनोबल बढ़ाते हुए कहा कि हमें आग जला नहीं सकी, हमें पानी डुबा नहीं सका, तो ये कमबख्त क्या हमको मारेंगे।
अपनी पूरी शक्ति, अपने पूरे साहस से लड़ो। अब हमारे पास खोने के लिए कुछ भी नहीं है। कहते हैं डेरियस की वही सेना, वही कमजोर सेना इतनी ताकत से लड़ी, इतनी उत्साह से लड़ी कि उसने सामने वाले राजा की सेना को पूर्णतः से ध्वस्त कर दिया, समाप्त कर दिया। और अब डेरियस दुनिया की चीजों को समझ चुका था, अब दुनिया के व्यवहार को समझ चुका था और उसने आकर अपने उस निर्लज्ज और कहीं ना कहीं कहा जा सकता है एहसान फरामोश उस शासक को भी समाप्त कर दिया और अब शासक बना वही सड़ा हुआ डेरियस, वही सड़ा हुआ डेरियस जिसने एक बड़ा राज्य स्थापित किया। ये वही डेरियस था। तो मित्रों, दोस्तों, ये कहानी भले ही मैंने कहा एक कल्पनीय, एक कल्पना से संपन्न कहानी हो, लेकिन इसका मकसद या इसे बताने का मेरा उद्देश्य आपको ये था कि जीवन में कैसी भी परिस्थितियां रहें, बस लड़ते रहिए, उनसे जूझते रहिए। वो दिन दूर नहीं जब आपको विजय प्राप्त होगी। आज नहीं तो कल होगा, हर मुश्किल का हल होगा। अगर है इंसान में हौसला तो मरुस्थल में भी जल होगा। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय मित्रों।